नमस्कार, स्वागत है jharkhand की फटाफट ताजा बड़ी खबरों में। पहली बड़ी खबर jharkhand के पलामू से बड़ी खबर है। यहाँ एक महिला ने तीन बच्चों संग तालाब में लगाई छलांग, मौत। jharkhand के पलामू से बड़ी खबर है। यहाँ पलामू के हैदर नगर के करीमनडीह गांव की एक महिला ने अपने तीन बच्चों के साथ तालाब में छलांग लगा दी। इस घटना के बाद मृत्यु हो गई। खबरों को माने तो इस दिल दहला देने वाली घटना में एक तीन वर्षीय बच्ची को बचा लिया गया है, जबकि आठ वर्षीय और पाँच वर्षीय बच्चे के साथ बत्तीस वर्षीय मां की मौत हो चुकी है। खबरों को माने तो घटना के संबंध में बताया गया है कि शनिवार सुबह साढ़े आठ बजे के करीब यह घटना हुई है। खबरों को माने तो घटना का कारण पारिवारिक विवाद बताया जा रहा है। जानकारी के अनुसार शनिवार को हैदरनगर थाना इलाके के मुर्रकहर गांव के पसियाटी टोला के जवाहर राम की पत्नी निर्मला देवी का उसकी सास से विवाद हुआ था। इसी से परेशान होकर बच्चों के साथ निर्मला देवी घर से निकल पड़ी। अपने गांव से लगभग एक किलोमीटर दूर स्थित पोखरा में मां ने बच्चों के साथ खुदकुशी कर ली। इधर घटना स्थल पर मौजूद लोगों ने महिला के परिजनों को इसकी सूचना दी। jharkhand के युवाओं को फ्री में पायलट बनाएगी jharkhand सरकार। jharkhand के युवाओं को सरकार मुफ्त में पायलट बनाएगी। hemant soren सरकार फ्री में पायलट बनने का मौका जी हां देने जा रही है। jharkhand सरकार की योजना हर साल तीस पायलट जी हां युवा पायलट तैयार करने की है। इसमें पंद्रह युवाओं को राज्य सरकार मुफ्त में पायलट की ट्रेनिंग देगी। उनको शत प्रतिशत छात्रवृत्ति दी जाएगी। वहीं तीन नवंबर को हुई jharkhand कैबिनेट की बैठक में ये बड़े निर्णय लिए गए हैं। इसको लेकर पहले से तैयार प्रस्ताव को राज्य सरकार ने अपनी मंजूरी दे दी है। पायलट की ट्रेनिंग दुमका और फिर इसके बाद गुड़गांव या नोएडा में होगी। इस पूरी योजना पर jharkhand की hemant soren सरकार नौ करोड़ से अधिक की राशि खर्च करने जा रही है। बड़ी खबर है, पाँच साल और मिलेगा देश के अस्सी करोड़ गरीबों को राशन। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव से पहले बड़ा दांव खेला है। प्रधानमंत्री ने छत्तीसगढ़ के दुर्ग में ऐलान किया है कि मुफ्त में राशन योजना को पाँच साल और बढ़ाया जाएगा। मोदी ने कहा, मैंने निश्चय कर लिया है कि देश के अस्सी करोड़ गरीबों को मुफ्त राशन देने वाली योजना को बीजेपी सरकार अब अगले पाँच वर्षों के लिए और आगे बढ़ाएगी। उन्होंने कहा, आपका ये प्यार और आशीर्वाद मुझे हमेशा पवित्र निर्णय करने की ताकत देता है। मोदी का कहना था कि कांग्रेस ने गरीब को धोखे के सिवाय कुछ भी नहीं दिया। कांग्रेस गरीब की कभी कद्र नहीं करती। मोदी ने कहा, हमारे सेवाकाल में सिर्फ पाँच साल में ही साढ़े तेरह करोड़ से अधिक लोग गरीबी से बाहर आए हैं।
सिमडेगा के कोलेबिरा में जवान के खुदकुशी मामले में कोलेबिरा थाना प्रभारी निलंबित। Jharkhand के सिमडेगा जिले में जवान के खुदकुशी मामले में कोलेबिरा थाना प्रभारी को डीआईजी ने निलंबित कर दिया। खबरों को माने तो कोलेबिरा थाना में तैनात जवान सत्यजीत की खुदकुशी करने के मामले की जांच के लिए डीआईजी शुक्रवार को सिमडेगा के कोलेबिरा थाना पहुंचे थे, जिसके बाद उन्होंने पूरे मामले की जांच की। इस दौरान थाना पुलिस की लापरवाही की बात सामने आई, जिसके बाद थाना प्रभारी के निलंबन का आदेश दिया गया। इस आदेश पर कार्रवाई करते हुए एसपी ने थाना प्रभारी को निलंबित कर दिया है। Jharkhand में चार प्रतिशत बढ़ा कर्मचारियों का डीए। कैबिनेट के केंद्र की, जी हां, कैबिनेट ने केंद्र की तर्ज पर Jharkhand सरकार के कर्मचारियों का महंगाई भत्ता डीए में वृद्धि करने का निर्णय लिया है। खबरों को माने तो कर्मियों को 1 जुलाई 2023 से 46 प्रतिशत महंगाई भत्ता दिया होगा। मंत्री परिषद ने एक एक 2016 को पुनरीक्षित वेतन व पेंशन पाने वाले कर्मियों का महंगाई भत्ता भी 1 जुलाई 2023 से 42 प्रतिशत से बढ़ाकर 46 प्रतिशत करने के प्रस्ताव पर मंजूरी दी गई है। नेपाल में भूकंप से तबाही, अब तक 133 लोगों की मौत। नेपाल में शुक्रवार रात को आए तेज भूकंप में 133 लोग मारे गए हैं और 140 से अधिक घायल हुए हैं। भूकंप का केंद्र नेपाल का जाजरकोट था और इसका असर दिल्ली समेत उत्तर भारत के राज्यों में भी महसूस किया गया। खबरों को माने तो रात ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट से में आए छः दशमलव चार तीव्रता के इस भूकंप में सबसे अधिक नुकसान करनाली प्रांत के जाजरकोट और रुकुम पश्चिम में हुआ है। खबरों को माने तो सबसे अधिक जाजरकोट में बानबे और रुकुम पश्चिम में छत्तीस लोगों की मौत हुई है। इसके अलावा 140 से अधिक लोग जख्मी बताए गए हैं। बताया गया है कि स्थानीय क्षेत्र के सुरक्षा बलों को भूकंप प्रभावित इलाके में तैनात कर दिया गया है। सूरखेत और जी हां, सूरखेत में आठ प्लाटून और एक हेलीकॉप्टर को भी बचाव और खोज अभियान में लगाया गया है। स्वास्थ्य अधिकारियों के माने तो घायलों में से 30 लोगों का इलाज रुकुम पश्चिम में और 100 से अधिक लोगों का इलाज जाजरकोट अस्पताल में चल रहा है। इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने किया सावधान, ट्रैफिक ई चालान के नाम पर हो रही धोखाधड़ी। इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने ट्रैफिक ई चालान के नाम पर हो रही धोखाधड़ी से लोगों को आगाह किया है। मंत्रालय की ओर से जारी एडवाइजरी में कहा गया है कि साइबर फ्रॉड फर्जी ई चालान भेजकर लोगों से ठगी कर रहे हैं। अगर आपके पास भी कोई ट्रैफिक ई चालान आता है तो सावधान हो जाएं, आप भी फर्जीवाड़े के शिकार हो सकते हैं।
खबरों को माने तो साइबर फ्रॉड आम लोगों को फर्जी ई चालान भेज रहे हैं। चालान भेजने के बाद वो उनको कॉल कर यातायात नियम के उल्लंघन करने को लेकर चालान भरने को कहते हैं। वो ट्रैफिक ई चालान के भुगतान के लिए एक स्कैम लिंक भेजते हैं और उस पर क्लिक करने को बोलते हैं। फ्रॉड फर्जी ई चालान को इस तरह भेज रहे हैं। आपका चालान नंबर वाहन नंबर के लिए है, चालान राशि पाँच सौ रुपये है। ई चालान के ऑनलाइन भुगतान के लिए ई चालान ई चालान परिवहन dot dot I N slash पर जाएं। आप आर टी ओ कार्यालय से भी संपर्क कर सकते हैं। चालान का निस्तारण सादर आर टी ओ। बता दें कि एक बार जब आप ई चालान का भुगतान करने की के लिए इस भुगतान लिंक पर क्लिक करते हैं तो आपको ट्रैफिक ई चालान का भुगतान पुलिस के बजाय साइबर अपराधियों को हो जाता है। सीबीएसई ने शुरू की सीटेट रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई ने केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी सीटेट 2024 के लिए 3 नवंबर से रजिस्टर्ड करने के लिए आधिकारिक रूप से प्रक्रिया शुरू कर दी है। सभी उम्मीदवार अपने आप को CTET dot N I C dot I N पर जाकर पंजीयन कर सकते हैं। जी हाँ, सीटेट जनवरी 2024 के लिए पंजीयन करने की अंतिम तिथि 23 नवंबर तक रहने वाली है। सीटेट का यह अठारहवां संस्करण है, जिसके तहत सीबीएसई 21 जनवरी 2024 को परीक्षा कराने जा रहा है। सीटेट 2024 देश भर के 135 शहरों में 20 अलग-अलग भाषाओं में आयोजित की जाएगी। वहीं सबसे ज़रूरी बात यह है कि रजिस्टर्ड करने की आखिरी तारीख 23 नवंबर है। इसके साथ ही सीटेट 2024 के लिए फीस भरने की अंतिम तिथि 28 नवंबर है। वहीं भरे गए फॉर्म में कोई भी त्रुटि रह गई है तो इसे सही करने के लिए 28 नवंबर से 2 दिसंबर की तिथि निर्धारित की गई है। वहीं सीटेट जनवरी 2024 की परीक्षा की तिथि 21 जनवरी तय की गई है। साथ ही इसके लिए परिणाम फरवरी 2024 में घोषित किए, जी हाँ, घोषित कर दिए जाएंगे। सीटेट पेपर वन या पेपर टू के लिए परीक्षा शुल्क सामान्य ओबीसी उम्मीदवारों के लिए हज़ार रुपये है। अगर कोई आवेदक पेपर वन और पेपर टू दोनों के लिए आवेदन कर रहा है तो जमा की जाने वाली फीस बारह सौ रुपये होगी। जल्द खत्म होने वाला है इंतजार, इस महीने में जारी हो सकती है पीएम किसान योजना की पंद्रहवीं किस्त। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत किसानों को सालाना छः हजार रुपये की आर्थिक मदद दी जाती है। किसानों के अकाउंट में हर चार महीने के अंतराल में तीन किस्तों में दो दो हजार रुपये करके भेजी जाती है। फिलहाल किसानों को चौदह किस्तें दी जा चुकी हैं। पंद्रहवीं किस्त का किसान बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं।
खबरों को माने तो पिछले किस्तों के दौरान देखा गया है कि पीएम किसान के लाभार्थियों की संख्या में तेजी से कटौती हुई है। इसके पीछे का कारण भूलेखों का सत्यापन होना बताया जा रहा है। माना जा रहा है कि पंद्रहवीं किस्त के दौरान भी बड़ी संख्या में अपात्र किसानों के नाम लाभार्थियों की सूची से हटाया जा सकता है। इन किसानों को सरकार की ओर से लगातार पैसे वापस करने का नोटिस भी भेजा जा रहा है। पैसे नहीं वापस करने की स्थिति में इन पर कार्रवाई की जा सकती है। जिन भी किसानों ने अभी तक ई केवाईसी नहीं कराई है, वह पीएम किसान योजना की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर इस प्रक्रिया को पूरा कर सकते हैं। इसके अलावा किसान नज़दीकी सीएससी सेंटर पर भी जाकर ई केवाईसी की प्रक्रिया पूरा कर सकते हैं।